हेलो दोस्तों, जो लोग भी अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों से ट्रैवल करना चाहते हैं, ऐसे सभी पैसेंजर्स के लिए आज यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों की तरफ से और साथ ही साथ दुनिया की कई सारी एयरलाइंस कंपनियों की तरफ से नई जानकारी शेयर की जा रही है, जिसकी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने जा रहे हैं। तो यदि आप अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों से ट्रैवल करना चाहते हैं और आ रही इन सारी खबरों की जानकारी लेना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहें, ताकि नई नई एयरलाइंस कंपनियों की तरफ से जो भी जानकारी शेयर की जा रही है उन सारी खबरों की जानकारी आप सभी लोगों को हो सके। पहली बड़ी खबर यहाँ पर जान लेते हैं। तो, तो जैसे कि आप सभी लोगों को पता होगा कि भारत से रेगुलर इंटरनेशनल फ्लाइट सत्ताईस मार्च से चालू होने जा रही है। तो इसको लेकर आप यहाँ पर दुनिया की कई सारी एयरलाइंस कंपनियों की तरफ से ये जानकारी शेयर की जा रही है कि वो भारत के अलग-अलग एयरपोर्ट से दुनिया के कई सारे देशों के लिए अपनी फ़्लाइटों की कैपेसिटी को बढ़ाने लगी है। बात करें कि ये कौन-कौन सी एयरलाइंस कंपनी है, तो पहली एयरलाइंस कंपनी यहाँ पर लुफ्थांसा है। लुफ्थांसा ने यहाँ पर ये जानकारी शेयर की है कि वह फ्रैंकफर्ट, म्यूनिख और ज्यूरिख से Delhi, Mumbai और Bengaluru के बीच में अपनी फ्लाइटों की कैपेसिटी को बढ़ाकर अब यहाँ पर बयालीस करने जा रही है। बात करें अभी की, तो अभी वो यहाँ पर जो वीकली फ्लाइटें ऑपरेट कर रही है उन फ्लाइटों की कैपेसिटी एक सप्ताह में बाईस है, जो कि अक्टूबर तक बढ़कर इनकी संख्या बयालीस तक पहुंच जाएगी। इसके अलावा मलेशिया एयरलाइंस की तरफ से भी यहाँ पर ये जानकारी शेयर की गई है कि वो Delhi, Mumbai, Bengaluru, Chennai, हैदराबाद सहित भारत के कई और शहरों के लिए अपनी साप्ताहिक फ्लाइटों की कैपेसिटी को पच्चीस करने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, इसके अलावा एयर कनाडा ने भी यहाँ पर ये जानकारी दी है कि वो टोरंटो, मॉन्ट्रियल और वैंकूवर से Delhi के लिए अपनी साप्ताहिक फ़्लाइटें जो है वो इक्कीस ऑपरेट करेगी। इसके अलावा यहाँ पर सिंगापुर की तरफ से भी ये जानकारी शेयर की गई है कि वो एक अप्रैल से फुली वैक्सीनेटेड लोगों के लिए अपने ट्रैवल रिस्ट्रिक्शन को पूरे तरीके से हटा देगी, यानी कि जो लोग भी फुली वैक्सीनेटेड होंगे और यदि वो भारत से सिंगापुर ट्रैवल करके जाएंगे तो ऐसे सभी पैसेंजर्स यहाँ पर एयर इंडिया और इसके अलावा सिंगापुर एयरलाइन से अपनी फ़्लाइट की टिकट की बुकिंग करके ट्रैवल करके जा सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पर एक और बड़ी खबर यहाँ पर यूरोपियन कंट्री की तरफ से आ रही है। तो यूरोप की ये छह कंट्री हैं जिन देशों ने यहाँ पर कोरोना वायरस टेस्ट के नियम को लाना मैंडेटरी नहीं रखा है। बात करें कि ये छह देश कौन-कौन से हैं, तो पहला देश यहाँ पर हंगरी है, उसके बाद आइसलैंड है, आयरलैंड है, नॉर्वे है, रोमानिया है और इसके अलावा यहाँ पर स्लोवानिया है। जी हाँ दोस्तों, यदि आप फुली वैक्सीनेटेड हैं और भारत से यूरोप के इन छह देशों में ट्रैवल करके जाना चाहते हैं तो अब आप लोगों को अपने साथ पीसीआर का नेगेटिव रिपोर्ट लेकर ट्रैवल करने की ज़रूरत नहीं होगी, ना ही आप लोगों का वहां पर जाने के बाद कोरोना वायरस का टेस्ट किया जाएगा। तो दोस्तों ये दो तीन लेटेस्ट अपडेट आ रही थी इस वक्त की अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों की तरफ से, जिसकी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में जानने को मिली है। वीडियो यदि आप लोगों को अच्छी लगी हो, काम की लगी हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें। एयरलाइंस ट्रैवलिंग से आने वाली और भी लेटेस्ट खबरों की यदि आप जानकारी लेना चाहते हैं तो चैनल को जरूर फॉलो करके रखें।